Good morning. Today is 14th October 2016 and we are going to discuss the articles of the Hindu. जो हमारा पहला आर्टिकल है वो नोबेल प्राइज से रिलेटेड है। आपको पता होगा पांच नोबेल प्राइजेस हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं और जो छठा नोबेल प्राइज है वो लिटरेचर में दिया गया है। किसे दिया गया है? बॉब डायलन को। अब ये इस पूरे आर्टिकल्स में सारे के सारे नेम और पर्सनस डिस्कस किए गए हैं, यानी पास्ट में 2014-15 में किसे दिया गया था और किन बुक्स के लिए दिया गया था 14, 15, 16। तो ये सब यूपीएससी के लिए तो ज़रूरी नहीं है, ये सब आईबीपीएस और एसएससी के जो एग्ज़ाम्स हैं इसमें काम आ सकता है और यूपीएससी में जो है वो इतना ज़रूरी नहीं है ना, मेंस का क्वेश्चन इस पर नहीं आ सकता और प्रीलिम के लिए भी आएगा तो बस एक नाम आ सकता है या फिर इनकी कोई एक आधी बुक्स का नाम आ सकता है। तो ये आर्टिकल डिस्कस करने लायक नहीं है। और जो अगला आर्टिकल है ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल ये है। ये इसका कंटेक्स्ट ये है कि आंध्र प्रदेश में अभी डिस्ट्रिक्ट्स बढ़ा दिए गए हैं, यानी पहले वहाँ पे 10 डिस्ट्रिक्ट थे, अब उनको बढ़ा के 31 कर दिया गया है, यानी 21 नए डिस्ट्रिक्ट्स वहाँ पे बना दिए गए हैं। इसके अलावा वहाँ पर और भी twenty five new revenue divisions, one twenty five mandals और सर्कल्स, पुलिस स्टेशन, काफ़ी यानी यूँ कह सकते हैं कि आप छोटे छोटे यूनिट्स में और ज़्यादा डिवाइड कर दिया गया है तेलंगाना को। देखिए अब ये क्वेश्चन सबसे बड़ा तो यही बनता है कि क्या स्मॉल यूनिट्स, स्मॉल डिस्ट्रिक्ट्स या स्मॉल यूनिट्स, सब डिवीजन, मंडल जो भी हों, क्या ये डेवलपमेंट ला सकती हैं या फिर नहीं ला सकती हैं? क्या ये एडमिनिस्ट्रेशन के लिए सहायक सिद्ध हो सकती हैं या फिर एडमिनिस्ट्रेशन के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं? देखिए तेलंगाना जो राज्य है, इनके चीफ मिनिस्टर का, इनकी गवर्नमेंट का तो यही मानना था कि जितनी ज़्यादा स्मॉल यूनिट्स होंगी उतनी ज़्यादा ज़्यादा डेवलपमेंट आएंगी। और इस पर एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, इवन 2013 में इस पर क्वेश्चन आया भी था। लोग कहते हैं कि जैसे 2013 में जो क्वेश्चन था वो ये था कि आ, ऐसा कहते हैं कि स्मॉल स्टेट्स डेवलपमेंट लाते हैं, और क्या यह बात स्मॉल डिस्ट्रिक्ट्स पर भी लागू होती है, यानी जितने ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट्स उतनी ज़्यादा डेवलपमेंट आएगी? इस तरह का क्वेश्चन आया था 2013 में। तो अब ये डिस्कस कर लेते हैं इस कंटेक्स्ट में। देखिए फ़ायदा क्या होगा छोटे यूनिट का, फ़ायदा काफ़ी सारे फ़ायदे हैं छोटे यूनिट्स के। पहले फ़ायदे डिस्कस कर लेते हैं हम, क्या क्या फ़ायदे इसके हो सकते हैं। देखिए सबसे जो इंपॉर्टेंट फ़ायदा तो ये होगा, जितना ज़्यादा छोटा डिस्ट्रिक्ट होगा उतनी मॉनिटरिंग अच्छी होएगी। मॉनिटरिंग अच्छी कैसे होएगी? देखिए एक तो बहुत बड़ा डिस्ट्रिक्ट हो तो उसमें एक छोटे छोटे विलेजेस को विलेज डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर जाने में इतना टाइम लगता है, यानी डीएम को अगर किसी विलेज में जाना है तो इतना टाइम लगता है तो वो नहीं जाएगा, आमतौर पे अवॉइड किया जाता है। अगर छोटा सा डिस्ट्रिक्ट हो, छोटा एरिया हो तो, तो डीएम काफ़ी ज़्यादा फ्रिक्वेंट विजिट्स पर जा सकता है, तो मॉनिटरिंग अच्छी होएगी। सबसे बड़ा फ़ायदा तो इसका यही होता है। दूसरा छोटे छोटे डिस्ट्रिक्ट्स का, स्मॉल यूनिट्स का फ़ायदा ये है जो रिसोर्सेज हैं वो अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट हो सकेंगे, यानी ज़्यादा जो डेवलपमेंट रिलेटेड वर्क्स है वो अच्छे से किए जाएंगे और अच्छे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज का होगा। तीसरा जो मपलेट का स्कीम, एम पी लेड की स्कीम है, यानी एक एमपी को आजकल शायद छः करोड़ है, पहले दो थे फिर पाँच थे, अब बढ़ा के शायद छः हैं, चेक कर लीजिएगा। छः करोड़ मिलते हैं हर एक साल में अपनी कंस्टिट्यूएंसी में डेवलपमेंट के लिए। ये भी अब जितने ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट्स हों, देखिए वो जो ये एमपी होते हैं वो खुद से नहीं पैसा लगाते, खुद से नहीं पैसा इन्वेस्ट करते डेवलपमेंट वर्क्स के लिए। ये क्या करते हैं, ये डिस्ट्रिक्ट्स को यानी डीएम को रिकमेंड करते हैं कि आप ये करवा दीजिए। तो मैं दोबारा बताता हूँ आपको, हर एक एमपी को अपनी कंस्टिट्यूएंसी में डेवलपमेंट के लिए छः करोड़ रुपए मिलते हैं, लेकिन वो खुद से कुछ नहीं कर सकते। वो एक पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट के डीएम को रिकमेंड करते हैं कि आप जो मुझे छः करोड़ रुपए मिले हैं, जो मैं रिकमेंड करता हूँ उसी हिसाब से किसी डेवलपमेंट वर्क के लिए यूज कीजिए। अब जितने ज़्यादा छोटे डिस्ट्रिक्ट्स होंगे, ये एमपी लाइट की स्कीम और अच्छे से इंप्लीमेंट होएगी। और इसके क्या हो सकते हैं, देखिए बेटर इनपुट्स, यानी अगर कोई भी कल को कोई छोटे डिस्ट्रिक्ट्स के लिए आपको पॉलिसी इंप्लीमेंट करनी है तो जितना ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट्स होएगा उतने ज़्यादा अच्छे इनपुट्स आपको मिल पाएंगे और लोगों की राय अच्छी मिल पाएगी। यानी जो लोगों का जो वो है पार्टिसिपेशन है पॉलिसी मेकिंग में, यानी छोटे डिस्ट्रिक्ट्स के कोई भी अगर नया प्रोजेक्ट चलाना है, कुछ भी करना है, तो लोगों का पार्टिसिपेशन बढ़ जाएगा, अच्छे इनपुट्स यहाँ पर मिलने को आएंगे। और नुकसान भी है, देखिए ऐसा नहीं है कि इसमें फ़ायदे फ़ायदे हैं, नुकसान भी हैं। तो नुकसान अब डिस्कस कर सकते हैं कौन कौन से इसमें नुकसान हो सकते हैं। नुकसान देखिए, सबसे बड़ा नुकसान तो ये है, जो ये किया जाए, ये किया गया, ये एक पॉलिटिकल रीजन की वजह से ज़्यादा किया गया है। यानी पहले वो थोड़े डिस्ट्रिक्ट बनाना चाहते थे, बाद में कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में प्रोटेस्ट होना स्टार्ट हुआ तो इन्होंने इक्कीस नए डिस्ट्रिक्ट बना दिए। तो एक पॉलिटिकल रीजंस की वजह से तो छोटे छोटे डिस्ट्रिक्ट्स में बनाना ये तो कोई बात नहीं हुई, क्योंकि इस चीज़ की कल को कोई लिमिट नहीं है। आज आपने इक्कीस बनाए हैं, प्रोटेस्ट हुआ लोगों का, कल को और प्रोटेस्ट होएगा, आप इक्कीस से एक सौ एक बना दोगे नए, तो ऐसे ऐसे करके तो कोई लिमिट नहीं है इस चीज़ की। आप पॉलिटिकल रीजंस मत कंसीडर कीजिए, अगर डेवलपमेंट के लिए कर रहे हो तो आप अच्छी बात है, आपने सोच समझ के किया है, लेकिन पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए क्योंकि कोई लिमिट नहीं है इस चीज़ की। दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न है कॉस्ट। देखिए भाई इतना सारा खर्चा होगा, अब इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना पड़ेगा न्यू डिस्ट्रिक्ट्स में, और पेपर वर्क सारा का सारा डुप्लीकेशन होएगा। और एक देखिए अब एक एक करोड़ रुपए दिए हैं जो नए डिस्ट्रिक्ट में आए हैं, गवर्नमेंट ने कहा है कि हर एक डिस्ट्रिक्ट को एक करोड़ रुपए मिलेगा शुरू में इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने के लिए। एक करोड़ में आजकल एक सड़क भी नहीं बनती अच्छे से, कैसे एक करोड़ में एक नया इंफ्रास्ट्रक्चर की बिल्डिंग और सारी सचिवालय की बिल्डिंग्स और सारे नए हॉस्पिटल, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, ये सब कुछ इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर, लार्ज स्केल पर इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, कैसे बनेगा? और, और बहुत सारे पैसे चाहिए, छोटे मोटे बहुत काम होते हैं, तो इतना सारा खर्चा, बहुत सारा खर्चा होता है, तो ये सबसे बड़ा रीज़न है। दूसरी एक, एक कह सकते हैं कि आप जितने ज़्यादा वो स्मॉल डिस्ट्रिक्ट में उतना ज़्यादा करप्शन होएगा, उतनी ज़्यादा ब्यूरोक्रेसी बढ़ेगी, यानी अफसरशाही है वो बढ़ती जाएगी। ये भी एक बड़ा रीज़न हो सकता है इसके डिसएडवांटेज के लिए। और, और इसके लिए डिसएडवांटेज के लिए कुछ रीज़न आपको याद आ रहा हो तो वो आप लिखिए, क्योंकि होलिस्टिकली डिस्कस हो जाएगा। कमेंट के फॉर्म में आप ज़रूर लिखिएगा।
और देखिए कंक्लूजन क्या निकलता है इसका? कंक्लूजन तो यही निकलता है कि गवर्नमेंट ऐसे ब्यूरोक्रेटिक वर्क बढ़ाने से डेवलपमेंट नहीं आएगी। अगर डेवलपमेंट लानी है तो लोकल कम्युनिटीज़ को इन्वॉल्व करना पड़ेगा, चाहे वो बड़े डिस्ट्रिक्ट के साथ करिए या छोटे डिस्ट्रिक्ट के साथ करिए, आपको अल्टीमेटली करना ही होगा। ये जैसे मैंने बताया 2013 में एक क्वेश्चन भी आया था इस पर, तो आप कमेंट की फॉर्म में ज़रूर लिखिए कि छोटे डिस्ट्रिक्ट या छोटे स्टेट्स डेवलपमेंट के लिए अच्छे हैं कि नहीं है। देखिए मैं पर्सनली बताऊं तो ये थोड़ा पढ़ाई से हटके है, आईएएस को इससे क्या फ़ायदा होता है? अगर कल को आप आईएएस या आईपीएस जो भी सिलेक्ट हो, आईएएस मान लीजिए आप आईएएस सिलेक्ट होते हो, तो आईएएस को दो, आईएएस का टेन्योर ना दो चीज़ों के लिए सबसे ज़्यादा लुक्रेटिव माना जाता है। यानी जो आ, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, जो सुना है अपने दोस्तों से, वो कहते हैं कि शुरू के जो डीएमशिप के टेन्योर होता है ना, यानी आईएएस जब एक डीएम होता है, डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर होता है एक डिस्ट्रिक्ट का, वो सबसे ज़्यादा लुक्रेटिव होता है, यानी वो आईएएस को सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है, वो बहुत ज़्यादा लुक्रेटिव होता है क्योंकि लोग कहते हैं इसमें पावर वगैरह बहुत होती है। और दूसरी बात मतलब, मतलब कहने का मतलब वही है ना, अगर जो पीपल की सर्विस के लिए आपको जो काम करना है वो डायरेक्ट दिखता है, यानी लोग आपके पास समस्या लेके आते हैं, आप उनका समाधान करते हो, तो ये डीएम के दौरान में जो सोशल सर्विसेज सबसे ज़्यादा आप कर सकते हो, उसके बाद तो आपको डिपार्टमेंटल काम करना पड़ता है। और दूसरा काम होता है चीफ सेक्रेटरी, यानी प्रिंसिपल सेक्रेटरी, चीफ सेक्रेटरी तब बनते हो। ये दो जो होते हैं ना टेन्योर आईएएस के, ये सबसे ज़्यादा लुक्रेटिव माने जाते हैं। बीच के तो आप एक डिपार्टमेंट के हेड हो, मतलब आप गुमनामी के अंधेरे में खोए हो, इतनी वैल्यू, मतलब कहने का मतलब आप, आप न्यूज़पेपर में पब्लिक में इतना दिखते नहीं हो। डीएम और प्रिंसिपल सेक्रेटरी के बीच का जो टेन्योर होता है वो तो फिर आपका आईआरएस टाइप ही होता है, यानी आप डिपार्टमेंटल वर्क, आपको फाइल रिलेटेड वर्क ज़्यादा करना होता है। तो जितने ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट्स होंगे एक आईएएस को तो फ़ायदा ही होगा, क्योंकि जितने ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट्स उतने ज़्यादा डीएम। खैर ये थोड़ा पेपर से अलग ही था, मतलब प्रैक्टिकल चीज़ थी थोड़ी। अब अगला जो है आर्टिकल वो है पॉलिटिक्स से रिलेटेड आर्टिकल ये है। इसमें इंपॉर्टेंट नहीं है देखिए आर्टिकल ये, क्योंकि इसमें सारी सारी पॉलिटिक्स की बातें की गई हैं और जय भीम, जय भीम बोले तो मतलब ये दलित पॉलिटिक्स की बात यहाँ पे कर रहे हैं। लाल सलाम, लाल सलाम, ये लेफ्ट की जो पार्टीज होती हैं उनको ला, लाल बोलते हैं, लाल सलाम, यानी रेवोल्यूशन लाने की बात करते हैं। अब ये कहते हैं कि दोनों के बीच में एक अलायंस आ सकता है कि नहीं आ सकता, इस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ खंगाल रहे हैं, एक्सप्लोर कर रहे हैं ये। तो ये आर्टिकल भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि सारे के सारे पॉलिटिक्स व्यू से आर्टिकल डिस्कस किया गया है। तो पॉलिटिकल साइंस के लिए बेशक इंपॉर्टेंट हो सकता है, लेकिन जीएस में मुझे तो कम चांस लगते हैं इस पर ऐसा कुछ पॉलिटिक्स से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आएगा। पेपर टू में सारे के सारा हमारा गवर्नेंस के इश्यूज हैं और पॉलिटिक्स नहीं डिस्कस करेंगे वो जीएस में। जो हमारा अगला आर्टिकल है ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ये शेख हसीना जो बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर हैं उनका एक इंटरव्यू है, और इनका इंटरव्यू है कि इनके साथ में ये सुहासिनी हैदर के साथ में जो कि द हिंदू से हैं।
तो काफ़ी कुछ देखिए, बांग्लादेश की इंपॉर्टेंट जो इंटरनल जो पॉलिटिक्स है उसके बारे में डिस्कस किया गया है। तो किसी देश की बिल्कुल कोर इंटरनल पॉलिटिक्स के बारे में तो क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन मेनली काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इंडिया बांग्लादेश रिलेशन से रिलेटेड और काफ़ी कुछ और भी हैं। तो ये आर्टिकल हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, बांग्लादेश डिस्कस करने से पहले हमको थोड़ा इसका बेसिक कंटेक्स्ट और बेसिक बैकग्राउंड डिस्कस कर लेते हैं। जब आज़ाद हुए थे, दोनों देश बने थे आज़ादी के बाद में भारत और पाकिस्तान में, तब जो मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया थे, यानी आप देखिए, जो एक दो, पाकिस्तान को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया था। एक था हमारा वेस्ट पाकिस्तान, एक ईस्ट पाकिस्तान। वेस्ट पाकिस्तान में कौन कौन से, वेस्ट पाकिस्तान में देखिए ये एरिया था और ईस्ट पाकिस्तान में ये बांग्लादेश का एरिया था। ये देखिए हाईलाइटर से हाईलाइट कर रहा हूँ। ये तब का मैप है, डायरेक्टली मैप है ये आज़ादी के बाद का। उसके बाद ये हैदराबाद इंडिया में शामिल हो गया था, ये कश्मीर सारा सारा इंडिया में शामिल हो गया था। तो ये बाद में क्या हुआ था, देखिए, ये मुस्लिम धर्म के नाम पे पाकिस्तान ने अलग देश की मांग की थी और यहाँ पे मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया, यहाँ पे भी मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया। लेकिन जो यहाँ का मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया था बिल्कुल अलग, ये बंगाली एरिया था पूरा का पूरा, और लैंग्वेज भी यहाँ पर उर्दू इस्तेमाल नहीं होती थी, बंगाली लैंग्वेज इस्तेमाल होती थी। तो आज़ादी के बाद में ये ठीक से काम नहीं कर सके, इन दोनों जो रीजन्स के बीच में डिफरेंसेस आ गया पाकिस्तान के दोनों रीजन्स के बीच में, वेस्टर्न रीजन और ईस्टर्न रीजन। काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स थी, लैंग्वेज की प्रॉब्लम थी, कल्चरल की प्रॉब्लम थी, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन को नहीं मिल पा रहा था। तो ये पोस्ट इंडिपेंडेंस में भी वैसे ये जो हम डिस्कस कर रहे हैं यूज कर सकते हैं। कौन कौन सी प्रॉब्लम थी, देखिए, एक तो कल्चरल प्रॉब्लम साफ साफ, कल्चरल दोनों के अलग अलग थे, पॉलिटिकल में पार्टिसिपेशन नहीं मिल पा रहा था इस रीजन को, सारे के सारे जो चुन के बंदे आते थे वहीं से होते थे। और तीसरा जो रिसोर्सेज, जो ईस्ट बांग्लादेश को लगता था कि रिसोर्सेज अच्छे से हमें नहीं मिल पा रहे हैं और हमारे रिसोर्सेज को एक्सप्लोइट किया जा रहा है वेस्ट पाकिस्तान के द्वारा में, तो फिर इन्होंने अपने हक की मांग करनी स्टार्ट करी, ऑटोनॉमी मांगनी स्टार्ट हुई। पाक आर्मी यहाँ पर गई और पाक आर्मी यहाँ पर गई तो उन्होंने एट्रोसिटी स्टार्ट कर दी, एट्रोसिटीज अत्याचार स्टार्ट कर दिए। और यहाँ पर देखिए, जब पाकिस्तान आर्मी ने अत्याचार स्टार्ट किए तो बहुत सारे बांग्लादेश के अंदर लोग थे, पर्सन्स और इवन ऑर्गेनाइजेशंस जो कि पाकिस्तान आर्मी की सपोर्ट में आ गए, उन्होंने भी इनकी सपोर्ट में आए और एक एट्रोसिटीज करना स्टार्ट कर दिया। बहुत सारे क्राइम्स हुए यहाँ पर, रेप्स हुए और बहुत सारे लोगों की जानें गई, इवन दो लाख लोगों की जानें यहाँ पर गई उस टाइम पर, उन 1971 में ये कहा सकता है। इन परिस्थितियों में बाद में फिर बांग्लादेश आज़ाद हो गया। वो बात अलग है, वो वो एक लेक्चर पढ़ा है हमारे चैनल पर जिसमें हमने डिस्कस किया था वो इंडिया बांग्लादेश का इशू 1971 वार, कैसे कैसे भारत ने अपनी भूमिका निभाई बांग्लादेश को आज़ाद करवाने में। देखिए, ये मैंने इसलिए डिस्कस किया क्योंकि यहाँ पर ये जो जो बांग्लादेश पाकिस्तान पाकिस्तान की आर्मी जब अत्याचार कर रही थी तब कुछ लोग और कुछ ऑर्गेनाइजेशंस पाकिस्तान के पक्ष में आ गए, उन्होंने भी अत्याचार किया पाकिस्तान आर्मी के साथ मिलके। अब क्या है, अब इन लोगों ने उस टाइम पर 1971 में जब पाकिस्तान का साथ दिया था, पाकिस्तान आर्मी का साथ दिया था, उन लोगों पर अभी ट्रायल चल रहा है। यानी उन लोगों पर जो पाकिस्तान का, यानी बांग्लादेश के साथ गद्दारी की थी और रेप्स और क्राइम्स किए थे, उन लोगों पर अभी 45 इयर्स के बाद में मुकदमा चल रहा है बांग्लादेश में। बांग्लादेश गवर्नमेंट ने एक वार ट्रिब्यूनल गठित करी और उसके तहत में उन लोगों पर मुकदमा चल रहा है। अब दूसरा ये तो हो गया एक बेसिक। अब एक बांग्ला, एक और डिस्कस कर लेते हैं छोटा सा, बांग्लादेश की पॉलिटिक्स हमेशा क्या रहती है। देखिए, बांग्लादेश की पॉलिटिक्स हमेशा रहती है दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। ये दो बेगम्स के बीच में बटी हुई है, शेख हसीना और दूसरी है ये खालिद वाली। जो शेख हसीना है उनकी पार्टी है अवामी लीग, ये ये वाली जो है ये अभी फ़िलहाल गवर्नमेंट में है और इनकी पार्टी का नाम है अवामी लीग। ये खालिद है, खालिदा है, ये है, इनके पार्टी का नाम है बांग्लादेश नेशनल पार्टी। देखिए, ये जो है शेख हसीना जो फ़िलहाल अभी की प्राइम मिनिस्टर हैं, ये आप कह सकते हैं, मतलब प्रैक्टिकली आप कह सकते हैं थोड़ी सेकुलर ज़्यादा हैं ये, और प्रो इंडिया भी थोड़ा बहुत आप इन्हें कह सकते हैं। और जो दूसरी हैं जो बीएनपी की पार्टी जो ये है, ये प्रो पाकिस्तान आप इन्हें कह सकते हैं, ये फंडामेंटलिस्ट टाइप की पॉलिसीज इनकी रहती हैं। तो अब शेख हसीना है, शेख हसीना आपको मैं थोड़ा पेन से समझाता हूँ। शेख हसीना अभी फ़िलहाल गवर्नमेंट में है, सत्ता में है वहाँ पे। तो शेख हसीना जो है 2008 से वहाँ सत्ता में है। ये क्या करती हैं, जब भी आती हैं ये जो अब बांग्लादेश की ज़मीन है इंडिया के खिलाफ नहीं यूज़ होने देना चाहती, यानी सारे के सारे टेररिस्ट हैं उनको हटा देती हैं, उन पर क्लैंप डाउन करती हैं और सारे के सारे टेररिस्ट कैंप्स को नष्ट कर देती हैं। और जो बीएनपी की पार्टी है, खालिदा की पार्टी है, ये इनके टाइम में बहुत सारे टेररिस्ट कैंप आ जाते हैं पाकिस्तान के, पाकिस्तान सपोर्ट करता है बांग्लादेश में टेररिस्ट एक्टिविटीज़ को और टेररिस्ट कैंप आ जाते हैं, यानी ये इंडिया के थोड़ा सा खिलाफ मान कह सकते हैं। खिलाफ मतलब देखिए, फॉरेन पॉलिसी में जब आंसर लिखें तो आप इस तरह की स्टेटमेंट एक्सट्रीम मत यूज करिएगा खिलाफ। ये तो मैं बस हम सिखाने के लिए हम डिस्कस कर लेते हैं, यानी डिस्कस करने के लिए डिस्कस कर लेते हैं। वहाँ पे आप डिप्लोमेटिक लैंग्वेज यूज़ कीजिएगा। जैसे आप अगर शेख हसीना के बारे में डिस्कस कर रहे हैं तो आप ऐसे लिख सकते हैं, Sheikh Hasina use the policies which were in the favor of India. Uh, she clamped down all the terrorist activities from its soil. And when you are right, uh, discussing about the BNP, you can use that she supported the activities which were against the Indian interest. मतलब इस तरह के आप डिप्लोमेटिक लैंग्वेज का यूज कीजिएगा इंग्लिश में। अब देखिए <clears throat> अब ये है, अब 2014 में इलेक्शन हुए वहाँ पर, 2014 में इलेक्शन हुए तो 2008 से लेकर 14 तक तो यही थी जो हमारी शेख हसीना थी। 2014 के इलेक्शन को बीएनपी की जो पार्टी थी इन्होंने बाइकआउट कर दिया, क्योंकि उन्होंने कहा कि ये केयर टेकर गवर्नमेंट के अध्यक्षता में इलेक्शन होने चाहिए, वो नहीं हुए इसलिए उन्होंने बाइकआउट कर दिया। अब 2016 तक शेख हसीना ही हैं अभी गवर्नमेंट की प्राइम मिनिस्टर वहाँ पर। तो बस संक्षेप में इतना याद कीजिए, वहाँ पे दो बेगम आपस में पलट पलट कर सत्ता में आती रहती हैं। अभी शेख हसीना है जो कि इंडिया के लिए अच्छी हैं और बीएनपी हैं जो ऐसी पॉलिसीज अपनाती है जो इंडिया के लिए अच्छी नहीं है।
ये जो वार क्राइम्स जिनके ट्रायल चल रहे हैं, यानी इन्होंने साथ दिया था पाकिस्तान का उस टाइम पे जो एट्रोसिटीज चल रही थी। <clears throat> अब देखिए, अब इस आर्टिकल की शुरुआत करते हैं। थोड़ा सा कंटेक्स्ट था, कभी भी बांग्लादेश का आए तो आपको ये फ़ायदेमंद साबित होगा। अब इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि कि बांग्लादेश ने क्यों पुल आउट किया, यानी सार्क समिट से बांग्लादेश ने क्यों हिस्सेदारी वापस ली? तो उन्होंने कहा देखिए हाँ, इंडिया के लिए अलग रीजंस हैं, इंडिया ने इसलिए वापस ली क्योंकि यूरी अटैक के बाद में क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का इशू है। हमारे अलग इश्यूज हैं। हमारे इश्यूज क्या हैं, देखिए उनके बांग्लादेश ने इसलिए वापस लिया क्योंकि जो अब ट्रिब्यूनल में केस चल रहा है इनके खिलाफ में, उन बंदों के खिलाफ में, तो पाकिस्तान रह रह कर इन जो ट्रिब्यूनल के डिसीजंस हैं, जो वार ट्रायल्स चल रहे हैं, इनके खिलाफ में बोलता है। यानी पाकिस्तान का भी तो अपनी पार्लियामेंट में एक रेजोल्यूशन पास कर देती है इस ट्रिब्यूनल के डिसीजंस के खिलाफ में, ट्रायल्स के खिलाफ में। तो ये तो साफ साफ बांग्लादेश को कैसे पसंद आएगा, ये तो उनकी सॉवरेनिटी के लिए खतरा है। तो ये तो बांग्लादेश का इंटरनल मैटर है ना, बांग्लादेश अब एक आज़ाद देश है, तो वाई अदर अदर पर्सन और other country speaking about the internal matter of Bangladesh, so this is against the interest of the Bangladesh. इसलिए बांग्लादेश को ये बातें पसंद नहीं आती और बहुत ज़्यादा प्रेशर था अभी शेख हसीना पर, बहुत ज़्यादा प्रेशर था कि इन इश्यूज़ के कारण में जो फ्रस्ट्रेशन है और पाकिस्तान से नहीं हमें मतलब सार्क में जो समिट होने वाला है वहीं जाना ही नहीं है। दूसरा, इनसे जब पूछा गया कि क्या आप सर्जिकल स्ट्राइक्स को दूसरी देश की टेरिटरी में जाके सर्जिकल स्ट्राइक्स को सपोर्ट करती हैं, तो इन्होंने कहा देखिए नहीं, हम तो मतलब इन्होंने मना नहीं किया, इन्होंने डिप्लोमेटिक बात कही। इन्होंने कहा आ, हम ऐसा सोचते हैं कि जो एलओसी है वो रिस्पेक्ट होनी चाहिए, बस इतना ही इन्होंने कहा। दूसरा, इनसे घुमा फिरा के सब, फिर राइटर ने दोबारा से, यानी जो सुशासनी हैदर हैं, इन्होंने दोबारा से घुमा फिरा कर सेम क्वेश्चन पूछा। इन्होंने कहा कि देखिए इंडिया अभी बात कर रहा है कि म्यांमार में भी इंडिया ने ऐसा किया था और बांग्लादेश में मतलब पाकिस्तान में भी अब ऐसा किया सर्जिकल स्ट्राइक से, क्या ऐसा बांग्लादेश में होता है तो आप सपोर्ट करती हैं? तो इन्होंने डिप्लोमेटिक आंसर फिर से दोबारा से दिया। उन्होंने कहा नहीं देखिए ये ऐसा तो आप अपने प्राइम मिनिस्टर से पूछिए, हम तो सिर्फ इतना कहते हैं कि एलओसी है वो सेक्रोसैंक्ट है और इसे रिस्पेक्ट किया जाना चाहिए। फिर इनसे इंडिया इंडिया जो बांग्लादेश है इनकी टाइज के बारे में पूछा और कहा कि कैसे इंडिया बांग्लादेश अभी जो टेरर एक्टिविटीज़ हैं इनके खिलाफ में कोऑपरेट कर रहे हैं, और पूछा गया कि कैसे सारे के सारे टेररिस्ट को भगा दिया है बांग्लादेश ने अपनी टेरिटरी जो इंडिया के खिलाफ यूज़ होते हैं, और इन आर्म स्मगलिंग भी अब नहीं होने दे रही है शेख हसीना। तो इन्होंने इस बात पर कहा देखिए we are against the terror. इन्होंने कहा कि बांग्लादेश जो है वो टेरर के खिलाफ है, टेररिज्म के खिलाफ में है, और चाहे वो कोई भी देश हो, जो कोई भी बॉर्डर देश हो बांग्लादेश के साथ में, चाहे वो इंडिया हो, म्यांमार हो या फिर कोई भी दूसरा देश हो, उनके इंटरेस्ट के खिलाफ हम टेररिस्ट एक्टिविटीज़ को नहीं होने देंगे अपनी सोइल से। और फिर इनसे आईएसआईएस के बारे में पूछा गया कि क्या आईएसआईएस पनप रहा है बांग्लादेश के अंदर में, क्या अपनी जड़ें जमा रहा है यहाँ पर? तो उन्होंने कहा कि देखिए इक्का दुक्का इंसिडेंट्स हैं बांग्लादेश की सोइल पर जो आईएस से इंस्पायर्ड होते हैं, उनकी आइडियोलॉजी से इंस्पायर्ड होते हैं, लेकिन ये कहना तो गलत होगा कि आईएसआईएस अभी आ चुका है बांग्लादेश की धरती पर, कोई भी ऐसा सबूत नहीं है। फिर इनसे पूछा गया कि <clears throat> भाई डिमांड हो रही है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी से डिमांड हो रही है कि 45 ईयर्स के बाद में जो अब वार ट्रायल्स हो रहे हैं इन्हें बंद कर दिया जाए, और क्यों ये वार ट्रायल्स हो रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि देखिए वार ट्रायल्स इसलिए हो रहे हैं क्योंकि लोगों ने कहा है और ये जस्टिस के लिए है, टाइम की बात नहीं है। हाँ ये बात सही है कि 45 साल अब इसको हो चुके हैं, लेकिन जस्टिस तो जस्टिस है। अब ये कोई ज़रूरी नहीं कि 45 साल बाद जस्टिस मिले तो ये गलत है, तो ये लोगों की डिमांड का हिस्सा है। फिर इनसे क्वेश्चन पूछा गया कि <clears throat> जी जिनपिंग है, जो जी जिनपिंग है चाइनीज़ के प्रेसिडेंट हैं, अब ये, अ, इंडिया ब्रिक्स समिट के लिए इंडिया आने से पहले बांग्लादेश भी आएंगे और इंडिया इस चीज़ को काफ़ी क्लोजली देखता है। देखिए बांग्लादेश जब बना था 1971 में, बांग्लादेश जब बना था तो क्या था, तब चाइना ने तो बांग्लादेश को एक मानने से इनकार कर दिया था, क्योंकि चाइना तो जब पाकिस्तान का साथी था तो उन्होंने तो बांग्लादेश को मानने से इनकार कर दिया था इस अलग देश को। अब क्या है, अब उनके साथ ट्रेड टाइज ज़्यादा हैं, यानी बांग्लादेश के चाइनीज़ के साथ में ट्रेड टाइज चाइना के साथ में ज़्यादा है और हमारे साथ में कम है ट्रेड टाइज, उनके साथ ज़्यादा बिजनेस होता है। इस मुद्दे पर इनसे बात की गई तो उन्होंने कहा कि देखिए ट्रेड जो करता है वो प्राइवेट सेक्टर करता है, प्राइवेट सेक्टर को जहाँ फ़ायदा होगा वहीं प्राइवेट सेक्टर जाएगा। और जो बांग्लादेश की गवर्नमेंट है वो कोशिश कर रही है कि सेज स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनाया जाए बांग्लादेश के अंदर में इंडिया की तरफ से, और जो ट्रेड गैप है उसको कम किया जाए, ब्रिज किया जाए, और ट्रेड बैरियर्स जो रुकावटें हैं ट्रेड में उनको कम किया जाए। अब जो है अगला क्वेश्चन इनसे पूछा जाता है कि बांग्लादेश चाइना का एक बिगेस्ट पार्टनर है, यानी बिगेस्ट पार्टनर चाइना का है, सबसे ज़्यादा ट्रेड टाइज इनके साथ में है, सबसे ज़्यादा एफडीआई वहाँ से आती है, और इवन पोर्ट्स में भी डेवलप, पोर्ट की डेवलपमेंट में भी चाइना कोऑपरेट कर रहा है बांग्लादेश के साथ में। तो इवन जो वन रोड वन बेल्ट है उसका भी हिस्सा है बांग्लादेश में, तो क्यों ना माना जाए, इंडिया के कंसर्न्स वैलिड हैं तो इंडिया को क्यों चिंतित नहीं होना चाहिए इसके बारे में। तो इन्होंने इस बात का रिप्लाई किया कि देखिए सब एलिगेशन है और हम ऐसा कुछ नहीं है कि चाइनीज़ स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स की पॉलिसी में हम उनका साथ दे रहे हैं, और हमारे संबंध जो है, इन्होंने कहा कि हमारे संबंध, हमारे रिलेशन सबके साथ अच्छे में अच्छे हैं, और जिनके साथ रिलेशन अच्छे हैं तो फ़ायदा ही तो है, कनेक्टिविटी आएगी, ट्रेड इंक्रीज होएगा, इकोनॉमी ग्रो होगी और परचेसिंग पावर पैरिटी बढ़ेगी, पूरा का पूरा रीजन डेवलप करेगा। तो इन सब का फ़ायदा अगर पूरा रीजन डेवलप करेगा तो इंडिया को ही तो है, तो इंडिया को तो खुश होना चाहिए हमारे किसी भी देश के साथ में रिलेशन अच्छे होते हैं, क्योंकि पूरा का पूरा रीजन डेवलप करेगा तो रीजन डेवलप करेगा तो इंडिया को फ़ायदा होगा इसका। तो इस बात पर इन्होंने ये कहा। फिर इनसे ये पूछा गया कि आप बिम्स्टेक के मुद्दे पर आने वाली हैं, बिम्स्टेक का जो समिट अटेंड करने इंडिया आने वाली हैं, और आपकी इस साल के अंत में बायलेटरल नेगोशिएशन, बायलेटरल बातचीत भी होगी, इंडिया दोबारा आएंगी, फिर से आएंगी आप, तो क्या एक्सपेक्टेशंस है आपकी बिम्स्टेक से और इंडिया से? तो इन्होंने रिप्लाई किया कि देखिए पूरी की पूरी जो इस रीजन की कॉमन प्रॉब्लम है वो है पुवर्टी, और आपस में कोऑपरेट करके ही इस समस्या से निजात पाया जा सकता है। ये कॉमन प्रॉब्लम है और और कोऑपरेशन इसका सोल्यूशन है। ये बातें लिखिएगा, देखिए आप मेंस में बहुत अच्छी बात है। लाइक uh, सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है इस पूरे रीजन की पॉवर्टी है, इसको आप ऐसे में इस लाइन को यूज कर सकते हैं और इवन आंसर्स में अपने आप को यूज कर सकते हैं। जो ये अच्छी अच्छी लाइनें होती हैं ये इंप्रेशन डालती हैं और ये काफ़ी सारी बातें बता देती हैं, यानी कम शब्दों में ज़्यादा एक्सप्लेनेशन, जो ये अच्छी अच्छी बातें होती हैं। और इन्होंने कहा कि देखिए प्रॉब्लम है वो सोल्व की जा चुकी है पहले भी, गंगा का इशू जो हमने सोल्व किया था और एलबीए जो लैंड बॉर्डर एग्रीमेंट है वो भी हमने पास कर लिया है। तो और भी छोटे मोटे इशू हैं वो सोल्व कर लिए जाएंगे। और एक्सपेक्टेशंस तो बिम्स्टेक से यही है कि एक्सपेक्टेशंस ब्रिक्स से ये है कि ब्रिक्स ने अभी एक अपना एक नया बैंक बनाया है जिसका नाम है न्यू डेवलपमेंट बैंक। तो एक्सपेक्टेशंस ये हैं कि जो न्यू डेवलपमेंट बनाया है, बैंक बनाया है, ये सस्ती ब्याज दरों पर यानी सॉफ्ट लोन हमें दे जिसका ब्याज ज़्यादा ना हो, ताकि हमारा देश बांग्लादेश डेवलप हो सके। फिर जो अगला इशू आता है बॉर्डर रिलेटेड प्रॉब्लम्स का, क्योंकि देखिए बॉर्डर रिलेटेड प्रॉब्लम्स में land area, land border agreement तो साइन हो गया, लेकिन माइग्रेशन की प्रॉब्लम अभी भी है वहाँ पे। इलीगल माइग्रेशन होता है तो बॉर्डर फायरिंग होती है। तो देखिए क्यों होती है, वैसे मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ। वहाँ पे बांग्लादेश में अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, इंडिया में उनको बेटर अपॉर्चुनिटीज़ दिखती हैं, तो इलीगल माइग्रेट करते हैं। तो इलीगल माइग्रेशन हो गई असम में और जो आसपास के जो बांग्लादेश के साथ बॉर्डर स्टेट्स हैं हमारे, वहाँ बहुत सारे बांग्लादेशी आकर रहते हैं। तो इससे डेमो डेमोग्राफी चेंज हो गई है कई जगह तो पूरी की पूरी। तो अब क्या है, इंडिया ने एक स्ट्रॉन्ग कदम उठाए हैं वहाँ पर। कई जगह तो फेंसिंग में करंट डाल दिया गया है, अगर इलीगल माइग्रेशन होती है तो फायरिंग का यूज़ करते हैं, तो जो जो लोग होते हैं वहाँ पे वो मारे जाते हैं, जो माइग्रेंट्स होते हैं। तो इससे भी एक दोनों देशों के बीच में एक, एक विषय है। तो यहाँ पर इन्होंने इस मुद्दे पर इन्होंने कहा देखिए जो इनोसेंट लोग हैं वो नहीं मारे जाने चाहिए। तो इस बात का जो सोल्यूशन हो सकता है वो ह्यूमैनिटेरियन सोल्यूशन हो सकता है। बीएसएफ जो हमारी है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स प्लस में बीजीबी यानी बांग्लादेश गार्ड, बॉर्डर गार्ड बांग्लादेश ये है। अगर कोई भी ऐसा इशू होता है तो जॉइंटली इन्वेस्टिगेट करेंगे और बातचीत से यानी दोनों मिलके जॉइंट मैकेनिज्म होना चाहिए इस इशू को सोल्व करने का। ये फिर लास्ट में कहती हैं अच्छा कंक्लूजन है, अगर India Bangladesh land border agreement जैसे इशू साइन कर सकता है जहां ना सिर्फ लैंड का एक्सचेंज है बल्कि पीपल का भी एक्सचेंज है, तो कोई भी इशू सोल्व हो सकता है। यह सिर्फ ना बांग्लादेश इंडिया के लिए एग्जाम्पल है, पूरे के पूरे रीजन के लिए एग्जाम्पल है और ये अच्छी बात है। मतलब ये एग्जाम्पल में लिखिएगा आप मेंस के एग्जाम्पल्स में, इसका एग्जाम्पल दीजिएगा how India manage to solve the relations with with the Bangladesh. <clears throat> अब जो अगला आर्टिकल आता है वो बीसीसीआई से रिलेटेड है। इसमें क्वेश्चन ये आ सकता है, सीधा सीधा भी आ सकता है, what are the bottlenecks which are still persistent in the with respect to the relations with the Bangladesh and how the relations can be improved, what are the good things, what are the bad things. कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है इंडिया बांग्लादेश के रिलेशंस के मुद्दे पर। <clears throat> जो अगला हमारा आर्टिकल है वो बीसीसीआई से रिलेटेड है। देखिए इसको टाइमलाइन के हिसाब से डिस्कस कर लेते हैं, कैसे कब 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 कैसे क्या हुआ।
तो सबसे पहले तो क्या हुआ 2003 में एक एक सेकेंड, सबसे पहले ये हुआ 2003 में, आपको पता होगा 2003 में, 2013 में, सॉरी 2013 में यानी 2013 में एक जो आईपीएल का स्कैंडल हुआ था, यहाँ पे बैटिंग और जो थी शर्त लगाना, ये सब कुछ सट्टा लगाना, ये सब उभर कर आए थे इश्यूज और बहुत ज़्यादा who and cry हो गई थी इंडियन मीडिया में। क्या जो दर्शक हैं वो क्या पागल हैं जो मैच देख रहे हैं? अगर आपके मैच ऑलरेडी फिक्स्ड हैं तो कौन देखेगा? श्रीसंत, अजीत चंदोलिया और इन सब का नाम आया था उस टाइम पर, तो काफ़ी लोगों में गुस्सा था, भाई आईपीएल करप्ट है, ये सब है। और सुप्रीम कोर्ट <clears throat> आपको पता है जब कोई भी इश्यू सुप्रीम कोर्ट में आ जाता है, मीडिया में आ जाता है, तो सुप्रीम कोर्ट उसको ज़रूर लेता है, उसको सुमोटो मान लीजिए या फिर कोई ना कोई पीआईएल डाल ही देता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने भी इस इशू को हाथों हाथ लिया। कुछ जज भी क्रिकेट देखते होंगे तो उनको भी इंटरेस्ट था, तो <clears throat> उन्होंने क्या किया, एक लोधा पैनल का गठन कर दिया। लोधा थे जो हमारे पूर्व सीजीआई थे, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे। इन्होंने कहा कि आप देखिए बीसीसीआई में क्या दिखते हैं और कैसे रिफॉर्म लाए जा सकते हैं और आप इस पूरे इश्यूज की जांच कीजिए। इन्वेस्टिंग इन्वेस्टिगेटिंग कमेटी इन्होंने बना दी। तो इन्होंने क्या किया, लोधा कमेटी ने अपनी रिकमेंडेशन दी। ये देखिए, ये लोधा कमेटी ने अपनी रिकमेंडेशन दी। इन्होंने कहा कि देखिए आईपीएल और बीसीसीआई के लिए अलग गवर्निंग बॉडीज होनी चाहिए, ऑटोनॉमी देनी चाहिए आईपीएल को, और ऑफिस बीरर दो पोस्ट साइमल्टेनियसली नहीं हैंडल कर सकते और कोई भी मिनिस्टर पद ग्रहण नहीं कर सकता, तीन साल से ज़्यादा टेन्योर नहीं हो सकता, तीन टर्म्स तक लिमिटेड है, एक स्टेट एक वोट, एथिक्स ऑफिसर होना चाहिए। ये सारे इश्यूज हमने पहले डिस्कस कर लिए हैं। तो अब क्या, उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद में देखिए अठारह जुलाई को इन्होंने अपनी सारी की सारी रिकमेंडेशन दी। 18 जुलाई को एक नई घटना हुई। 18 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट ने मान ली सारी की सारी लोधा की रिकमेंडेशंस को। उन्होंने कहा कि ठीक है, हम मान लेते हैं आपकी रिकमेंडेशंस, अब आपका काम इनको इन्फोर्स करना है। पहले तो लोधा कमेटी का काम था रिकमेंड करना, अब लोधा कमेटी को इन्होंने इन्फोर्समेंट एजेंसी बना दी, बना दिया। इन्होंने कहा कि अब आप इनको इन्फोर्स कीजिए और एक थर्टी सितंबर की टाइमलाइन यहाँ पे दी और कहा कि थर्टीन सितंबर तक, थर्टी यानी तीस सितंबर तक बीसीसीआई इन सबको लोधा रिकमेंडेशन को इम्प्लीमेंट करे। तो देखिए बीसीसीआई कहाँ मानने वाली थी? अगर बीसीसीआई मानती तो सारे के सारे जो इनको पोस्ट छोड़नी पड़ती, अनुराग ठाकुर और ये जितने भी ऑफिस बीरर हैं इनको अपनी पदें छोड़नी पड़ती। कौन चाहता है यार आज के टाइम में कोई चाहता है अपनी पोस्ट छोड़े? इतनी लुक्रेटिव पोस्ट है ये बीसीसीआई के सेक्रेटरी, बीसीसीआई का अध्यक्ष। तो इन्होंने क्या किया, काउंटर करना स्टार्ट कर दिया। इन्होंने जो काटजू हैं, मार्कंडेय काटजू, जो ये भी जस्टिस हैं पुराने सुप्रीम कोर्ट को, इनको बुला कर लाए। काटजू ने कहा देखिए जुडिशियल ओवररीच है और इसे नहीं <clears throat> ये नहीं है, सुप्रीम कोर्ट ज़्यादा अंदर जा रही है, यानी इस इशू पर सुप्रीम कोर्ट को इंटरफेयर करना है कोई हक नहीं बनता, बीसीसीआई एक प्राइवेट बॉडी है, इस तरह की बातें इन्होंने कही। और मीनवाइल जो लोधा कमेटी है थोड़ा थोड़ा इन्होंने इन्फोर्स करना स्टार्ट किया, और लेकिन एक लैक ऑफ कम्युनिकेशन स्टार्ट हो गया, यानी तीस सितंबर की जो डेडलाइन थी वो धुंधली सी पड़ने लगी और एक कम्युनिकेशन स्टार्ट हो गया। और एक्सप्लोजन तब हो गया जब लोधा कमेटी ने फ्रस्ट्रेट होकर, यानी कुछ कर तो नहीं रहे थे, और मीनवाइल एक ना इक्कीस सितंबर को, तीस सितंबर से पहले एक इक्कीस सितंबर को एक मीटिंग हुई।
21 सितंबर को मीटिंग में एजीएम की मीटिंग थी तो लोधा कमेटी ने तो ये रिकमेंड किया था कि सिलेक्टर सिर्फ तीन होने चाहिए और 21 सितंबर की मीटिंग में इन्होंने मानी नहीं लोधा कमेटी की बात, इन्होंने कहा कि पाँच ही ठीक है और ऐसे बंदों को सिलेक्टर बना दिया जिनको कोई टेस्ट मैच का एक्सपीरियंस ही नहीं था। तो इस बात से तो लोधा कमेटी और भी चिढ़ गई। आप 30 सितंबर की डेडलाइन पे तो काम कर नहीं रहे हो, ऊपर से आप खुले आम जो हमारी जो रिकमेंडेशन है उनकी धज्जियाँ उड़ा रहे हो। तो इस बात के खिलाफ में ये स्टेटस रिपोर्ट लेके गए सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में अपनी स्टेटस रिपोर्ट लेके गए और इन्होंने कहा कि देखिए कुछ नहीं कर रही है बीसीसीआई, कुछ नहीं कर रही है और इंप्लीमेंट करवाइए सारे के सारे डिसीजंस। सुप्रीम कोर्ट ने भी इस पर गुस्से में आ गई, उन्होंने कहा, बुला लिया, मतलब उन्होंने कहा कि देखिए आप इंप्लीमेंट कीजिए। और एक अक्टूबर यानी बाद में दोबारा से एक अक्टूबर की मीटिंग हुई, तीस सितंबर के बाद में एक, एक अक्टूबर की मीटिंग हुई और इस एक अक्टूबर की मीटिंग में थोड़े बहुत डिसीजन बीसीसीआई ने मान लिए, लेकिन वो नाम मात्र के थे, अच्छे डिसीजन कुछ भी नहीं थे। फिर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि छः अक्टूबर तक आप सारे के सारे डिसीजन इंप्लीमेंट कीजिए, छः अक्टूबर तक। तो एक और छः अक्टूबर के बीच में क्या हुआ, अभी इंडिया न्यूजीलैंड का टेस्ट मैच चल रहा था। तो इंडिया न्यूजीलैंड के टेस्ट मैच में लोधा कमेटी ने कह दिया बैंक को कि इनके अकाउंट बंद कर दीजिए। तो बीसीसीआई ने कहा कि अकाउंट बंद हो गए तो हम टेस्ट मैच कैसे करवाएंगे, इंडिया न्यूजीलैंड की जो टेस्ट टेस्ट सीरीज अभी चल रही है तो कैंसिल हो जाएगी। तो लोधा कमेटी ने कहा कि नहीं नहीं, हम डोमेस्टिक क्रिकेट की बात कर रहे हैं, डे टू डे में जो आपके खर्चे हैं वो चलते रहेंगे। छः अक्टूबर में भी आ गया, छः अक्टूबर के बाद में भी इन्होंने कहा कि सात अक्टूबर तक आप एफिडेविट दीजिए, भाई हम इंप्लीमेंट करेंगे लोधा कमेटी की रिपोर्ट को। सात अक्टूबर तक भी कुछ नहीं किया इन्होंने। और फिर अब सात अक्टूबर के बाद में डेट दी है सत्रह अक्टूबर की, यानी सत्रह अक्टूबर को फाइनल है कि ऑलमोस्ट जो सुप्रीम कोर्ट है बीसीसीआई की रिपोर्ट इंप्लीमेंट, जो लोधा कमेटी की रिपोर्ट है इंप्लीमेंट कर देगा और एक एक्शन लेगा इस पूरे मुद्दे पर। अभी सत्रह अक्टूबर लास्ट डेट है। देखिए वैसे तो ये पूरा का पूरा आर्टिकल है, कोई खास ऐसा मतलब एक सत्रह अक्टूबर को एक डिसीजन आने वाला है तो इंपॉर्टेंट है, उस दृष्टि में हमने पहले ही बैकग्राउंड डिस्कस कर लिया। अब सत्रह अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आएगा तो उस पर आर्टिकल्स आएंगे, तो एक बैकग्राउंड पहले से तैयार है। क्वेश्चन आ सकता है, क्वेश्चन इसमें दो तीन फॉर्म में आ सकता है। दो तीन फॉर्म में किस किस फॉर्म में आ सकता है? एक तो देखिए जो क्रिकेट के जो करप्शन है क्रिकेट में या फिर कोई भी स्पोर्ट्स की बॉडीज़ में करप्शन है, इस पर क्वेश्चन बन सकता है। तो हम लोधा कमेटी के बारे में लिखेंगे, एग्जाम्पल लिखेंगे कैसे इनको ठीक किया जा सकता है। दूसरा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझे लगता है इसमें इस पर आ सकता है, ये जुडिशियल ओवररीच या एक्टिविज्म, मतलब ये जुडिशियल ओवररीच है या फिर जुडिशियल एक्टिविज्म है, क्योंकि बीसीसीआई वाले ये कहते हैं कि हमारी प्राइवेट बॉडी है, how can the judiciary interfere into the private bodies, so this is against the judicial ethics, it is clearly clear cut judicial overreach. और कुछ लोग कहते हैं जुडिशियल एक्टिविज्म है, एक हद हो गई है, बीसीसीआई सुधर नहीं रही है और करप्शन बहुत ज़्यादा है। तो ये क्वेश्चन आप बताइए, इसका आंसर आप दीजिए, क्या ये जुडिशियल ओवररीच है या जुडिशियल एक्टिविज्म है, कैसे ये है पूरा का पूरा इश्यू। ओके, आज तीन ही आर्टिकल इंपॉर्टेंट है इसमें। Thanks, thanks very much for listening.